वेलकम बैक गाइस एन आर अनदर वीडियो इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं क्रोस तेक्ष्ण ऑफ सिवर पाइप इन सिमेंट कौन इसके लिए हम स्केल करेंगे वन रेशियो 3 1 ratio 3 के scale लेंगे जितने भी हम इस drawing में dimensions लेंगे वह सारे 1 ratio 3 के scale पर convert करके लेंगे तो आपको जो circle draw करना है circle draw करना है 200 mm का जो इसका actual इसका इसको आप 1 3rd के scale पर convert करेंगे और आप इसको draw कर लेंगे then जो इसका concrete filling होता है इसमें तो जो इसका base concrete है यह होगा 150 mm का 150 mm का हम 1 ratio 3 के scale पर convert करेंगे convert करने के बाद जितना आएगा उसको हम draw करेंगे यह जो dimension है सारे वो mm में है जैसे कि मैंने mention किया हुआ है then आते हैं इसके base पर जो base की चोड़ाई है वो है d plus 300 तो 300 में d डाया दियावाय में 200 तो 200 के डाया को हम add करेंगे 300 में then उसको 1 ratio 3 के scale पर convert करके हम इसको draw कर लेंगे then यह वाला distance मैं आपको बता चुका हूँ और यह जो है यहां से मतलब यह डाया से इस line के बीच का distance 25 mm इसको हम scale पर convert करके draw करेंगे then जो उपर का extra height है उसको आप अपने हिसाब से ले सकते हैं इसका कोई fixed dimension नहीं होता वो depth कितनी भी हो सकती है यह जो उपर का line है यह ground level type का है इसको हमने इस symbol से शो किया है यह symbol बनाना जरूरी है then जो main बात है वो है आपको इसको clearly ब 14 थिक sewer pipe जो है इसमें जो hatching दिखानी है यह आपको में पहले बता चुका हूँ यह 45 degree 45 degree के angle पर दिखाए जाती है तो अपने जो drafter को 45 degree पर set करें और इस hatching को draw करें आप center lines का use कर सकते हैं circles को अच्छे से draw हरने के लिए यहां dotted दिखावाए यह मैंने concrete का शो कियावाए symbols से और जो थर्ड पॉला आपका circle आएगा यह dotted आएगा one third part में जिसको आपको dotted ही बनाना का because यह covered आएगा concrete में तो इस वीडियो के लिए इतना ही आपको I hope आपको समझ आया होगा अगर आप कोई भी problem है तो comment कीजिए comment section में और हम पूरा कोशिश करेंगे आपकी problem को दूर करने का और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like कीजिए channel को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share thank you so much